आज मैं discuss करने वाला हूँ, जो हमारा एह पंदरे बीस माडल का BDZ printer है, इसके message के parameter को discuss करूंगा, अगर हमारा मालीजी कैन पर print करना है, जैसे देखी हमारा कैन पर printing हुआ है, इस पर print करना है तो किस तरह से हम message बनाएंगे और हमारा मतलब message का parameter क्या होना चाहिए? तो यह मेरा देखिए बीडीजेट प्रिंटर जो है यह प्रिंटिंग मोड में है यहां पर देख सकते हैं प्रिंटिंग मोड में है और हमारा प्रिंटिंग कर रहा है तो ऐसा मैसेज हमारा प्रिंट कर रहा है एक कायन पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का मैसेज प्रिंट कर तो इस ऐसा message print करने के लिए कौन सा parameter हम डालेंगे message का parameter कैसे set करेंगे तो उसको हम लोग समझते हैं तो सबसे पहले मैं एक print निकाल के दिखा देता हूं तो मैं print head के पास चलता हूं यह देखिए यहाँ पर print head है तो यह देखिए साधा page है यहाँ पर देखिए अब मैं यहाँ पर इसको print करता हूँ तो देख सकते हैं कितना standard quality का print हुआ है तो ऐसा printing करने के लिए हमारा parameter में क्या क्या होना चाहिए तो यह हमारा message printing mode में है अब मैं parameter में चलता हूँ और parameter देखते हैं यह message में गएं उसके बाद interface कियें इंटरपरेस कियें उसके बाद क्या आ रहा है message parameters second option तो इंटरपरेस कियें अब इख सकते हैं हम लोों को अगर इस तरह से printing लेना है इस तरह से अगर हम लों को printing करना है तो हमारा जो parameter होता है तो हमारा जो parameter होता है कुछ इस तरह से होना चाहिए फा pennies point 64 Bird उसके बाद ए देखिए character height हमारा जो print होता है उसका height कितना है यह जो हमारा यहां पर देख सकते हैं इसका height कितना है यह standard जो है ओव साथ है इसको साथ रखे हैं उसके बाद ए character gap मतलब हम लोग का जो printing message हो रहा है उसके बीच में कितना gaping है वो रखना है उसके बाद हमारा delay मतलब कितना delay हो रहा है product कितना delay हो रहा है उसके बाद print हो रहा है उसके बाद reverse reverse के बारे में मैं already video बना के डाल चुका हूँ उसके बाद ए देखिए invert जो होता है invert भी हमारा ultra सीधा printing होता है उसके बाद ये देखिए हमारा select राष्टर जो होता है ये हमारा height में 34 होता है अगर हमको इस तरह से message प्रिंट करना है तो हमको ये 34 रखना पड़ेगा standard size है उसके बाद हमारा क्या है ये देख सकते है राष्टर repeat ये राष्टर repeat क्या है एक number पर हमारा set है इसमें 10 number तक है ये देख सकते हैं तो मैं 10 दो number करके और print करके देखता हूँ कि किस तरह से printing हो रहा है फिर interface कर देते हैं हमारा राष्टर repeat जो है ओ दो हो गया अब मैं print करके दिखाता हूँ कि किस तरह से print हो रहा है तो print head के पास चलते हैं ये print head के पास आ गया मैं अब ये देखिए इसी page पर मैं ओ भी राष्टर repeat जो हमारा है टू किया हूँ तो उसको मैं print करके दिखाता हूँ ये देखिए किस तरह से printing हुआ ये देखिए हम अगर ये message का जो हमारा parameter है अगर मैं राष्टर repeat जो है उसको दो पे कर दिया तो हमारा printing जो है कुछ इस तरह से आ रहा है और हमारा अगर ओ एक पे है तो हमारा printing इस तरह से आ रहा है अगर हम लोग को कैन पे print करना है कुछ इस तरह से तो हमारा जो repeat राष्टर होगा ओ एक होगा दो करने पे हमारा कुछ इस तरह से प्रिंट होगा तो कैन पे प्रिंटिंग के लिए हम लोग का यह पैरमीटर होगा जो यहाँ पर देख सकते हैं डिस्पले पे कुछ इस तरह से हम पैरमीटर डालेंगे तो standard quality का हमारा printing आएगा यहाँ पर देख सकते हैं तो यह जो हमारा राष्टर जो राष्टर repeat है इसको हम एक नमबर पर कर देते हैं और उसके बाद interface कर देते हैं तो हमारा जो printing अब आएगा कुछ इस तरह से आएगा तो इस वीडियो में इतना ही जाने फिर जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में